केंद्र सरकार ने गुरुबार को केंद्री करमचारियों का महंगाई भत्ता यानि दिये तीन फीसदी बढ़ा दिया है उन करमचारियों के मूल वेतन में अब डिये बढ़कर 31 फीसदी हो गया है पेंशन भोग्यों को भी महंगाई राहत यानि डियार में बढ़ोत्री की गई है केंद्र का ये फैसला एक जुलाई 2021 से प्रभावी होगा डिये और डियार बढ़ोत्री की घोशना से करीब 47 दश्मनब 14 लाग केंद्र सरकार के करमचारियों और 68 दश्मनब 6-2 लाग पेंशन भोगियों को लाब होगा पंजाब के पूर मुक्किमंत्री और हाल ही में नई पार्टी बनाने का एलान करने वाले कैप्टन अमिरंदर सिंग ने कॉंग्रेस के नेताओं दोरा सेकुलरिजम का पार्ट पढ़ाए जाने के बाद जवाब दिया दरासर पंजाब कांग्रेस परवाणी अरिष राबत ने कैप्टन के पार्टी बनाने और बीजेपी के साथ जाने वाले बयान के बाद काहा कि कैप्टन ने अपने अंदर के सैकुलर अमिरंदर को मार दिया इसके जबाब में कैप्टन ने कहा कि हरीश रावजी धर्म निर्पिक्षता के बारे में बोलना बंद कीजिए और ये मत भूलिये कि कॉंग्रेस ने 14 साल तक BJP में रहने वाले नबजो सिंग सिद्धू को कॉंग्रेस में शामिल किया इसके अलाबब कैप्टन के मीडिया सलाकार ने ट्विट कर पूछा कि नाना पटोले और रेवनात रेड़ी कहां से आए अगर RSS से नहीं आए कैप्टन ने कहा कि कॉंग्रेस ने चार साल तक अकाली दल के साथ रहे परगर सिंग को भी शामिल किया कॉंग्रेस नेतन अब जो सिंग सिध्धू ने कैप्टन अमरंदर सिंग को तीन क्रिशी कानूनों का सूतरधार कहा सिध्धू ने ट्विट कर कैप्टन को कहा कि तीन काले कानूनों के सूतरधार जो अम्मानी को पंजाब की किसानी में लाए जिनोंने पंजाब के किसानों, छोटे व्यापारियों और मजदूरों को एक दो बड़े कॉर्पोरेटों को फाइदा पहुचाने के लिए तभा किया सिद्धू का ये बयान कैप्टन की नई पार्टी बनाने और बीजेपी के साथ गठबंदन करने वाले बयान के बाद आया सुप्रीम कोट ने किसान अंदोरन को लेकर गुरुबार को कहा कि किसानों को विरोध करने का अधिकार है लेकिन बे अनशित काल के लिए सडकों को ब्लॉक नहीं कर सकते सुप्रीम कोट ने किसानों को सड़कों से हटने की मांग वाली एक याचका पर अपना जवाब दाखिल करने के लिए किसान संगटनों को तीन सपता कहा समय दिया कोट ने मामले की अगली सुनबाई 7 दिसंबर को तै की है दो नियाई दिशों की पीठखा नेतरुत कर रहे है जस्टिस एस के कॉल ने कहा कि समाधान नियाईक रूप अंदोलन या संसदिय बहस के माध्यम से हो सकता है लेकिन राजमार्गों को कैसे अवरुद किया जा सकता ह ये कहां खत्म होगा भारती किसान यूनिन के नेता राकेश टिकेट ने सुप्रीम कोट की सड़क को ब्लॉक करने वाली टिपणी को लेकर कहा कि ये दिल्ली पुलिस है जिसने आंदोलन इस्तल पर बेरियर्स लगाए हैं किसान उन्हें नहीं लगाए इसके साथ ही उन्हों इस पष्ट करना चाहेंगे कि ये दिल्ली पुलिस थी जिसने विरोध इस्तल पर बैरिकेट्स लगाए थी उन्होंने कहा कि हम ये भी मांग करते हैं कि दिल्ली पुलिस जनकल्यान के लिए अब इन्हें हटा देगी डग्स मामले में आरेन खान की नियाएक हिरासत को अब 30 अक्टूबर तक के लिए बढ़ा दिया गया है आरेन खान की 14 दिनों की नियाएक हिरासत आज खत्म हो रही थी बता दें आरेन खान की जमान त्याचका को मुंबई की एक अधारत ने खारिज कर दिया जिसके बाद आरेन के वकील ने मुंबई हाई कोर्ट का रोक किया है जिसकी सुनबाई 26 अक्टूबर को होनी है इससे पहले आज शारुख खान आरेन से मिलने मुंबई की आर्थर रोड जेल गए थे नार्कोट्रिक्स कंट्रोल बेवरो की टीम गुरुवार को फिल्म अभिनेता शारुख खान के मुंबई इस्तित घर पर पहुंची इसके लाब अभिनेता चंकी पांडे की बेटी अनन्या पांडे के घर भी एंसीबी की टीम पहुंची और उनसे पुस्ताच के लिए हाजर होने को कहा गया शाम को लगभग चार बजए अनन्या एंसीबी के दफतर पहुंची और यहां उनसे पुस्ताच की गई है शारुप ने आज ही मुंबई की आर्थर रोट जेल में जाकर आरेन से मुलाकात की थी महराश सरकार के मंत्री और NCP नेता नवाब मलिक ने NCP पर फिर नए गंभीर आरोप लगाये है उन्होंने कहा कि अभीनेता सोशान सिंग राजपूत की आत्महत्या के बाद बॉलिवूड के लोगों को फसाया जाने लगा और इसके मामले के बाद विशेश कर एक अधिकारी को एजनसी में लाया गया उन्होंने कहा कि ये रिया चक्रवर्ति को भी फर्जी तरीके से फसाया गया और बाद में बॉलिवूड के अभिनेता अभिनेत्रियों की परेड करवाई गई नवाब मलिक ने NCB अधिकारियों पर उगाही का आरूप लगाते हुए कहा कि कुरोना महमारी के दौरान जब बॉलिवूड के लोग मालदीव में थे तब समीर वान खेड़े और उनका परिबार भी वहीं था उनको इसका खुलासा करना पड़ेगा कि वो वहाँ क्या कर रहे थी नवाब मलिक ने NCB के अधिकारी पर बॉलिवूड से उगाही करने का आरूप लगाया उनने कहा कि हमें पूरा यकीन है कि सारी उगाही मालदीव और दुबाई में हुई है और इनकी तस्वीरें मैं साजा करूँगा बीजेपी के नेता वरुन गांधी ने एक बार फिर मोधी सरकार को निशाने पर लिया वरुन ने लोगों को राशन बांटते हुए एक टूइट किया और कहा कि तराई का अधिकांश भाग बुरी तरह से जलमगन है इसलिए राशन दान कर रहा हूं ताकि कोई भी परिवार इस आपदा में भूखा ना रहे उन्होंने कहा ये दुख की बात है कि जब आम आदमी को सिस्टम की सबसे ज़रूत होती है तो वैं खुद के ही हाल पर छोड़ दिया जाता है पर उन्हें कहा कि अगर हर बार प्रतिक्रिया व्यक्तिका तोर्ब से ही होनी है तो शासन का क्या मतलब है प्रियंका गांधी ने विधानसबा चुनाओं से पहले एलान किया है कि उनकी सरकार बनने पर वो इंटर पास लड़कियों को स्मार्टफून और सनातक लड़कियों को इलेक्ट्रोनिक स्कूटी देंगी कल आगरा जाते वक्त प्रियंका जब कुछ चात्राओं से मिली तब उन्होंने बताय कि उनके पास मोबाइल फोर नहीं है जिसके बाद प्रियंका ने उनको यह भादा किया कि वो मोबाइल देने की घोशना करेंगी और उन्हीं छात्राओं की वीडियो को ट्विट करते हुए प्रियंका ने यह जानकारी दिये अब पूर्वी योरोप कोरोना की चपेट में है रूस-रूमानियम जैसे कई देशों में संक्रमन के रिकॉर्ट मामले आ रहे हैं रूस में हर रोज 18,000 से जादा केस आ रहे हैं इससे पहले वहाँ सबसे जादा मामले पिछले साल निवेंबर में करीब 10,000 दरज की जा रहे थे रूस में भी हर रोज रिकॉर्ड 34,000 मामले सामने आ रहे हैं इससे पहले वाँ सबसे ज़ादा मामले पिछले साल दिसंबर में 28-29,000 मामले आये थे रूस में मौझूदात समय में रिकॉर्ड इस्तर पर मौते भी हो रही हैं 20 अक्टूबर को ही एक हजार से ज़ादा मौते हुई है। इनके साथ ही पूर्वी योरोप के बुलगारिया, लिथवानिया, लात्विया जैसे देशों में भी संक्रमन काफी ज़ादा बढ़ गया है। सिंगू बॉर्डर पर मारेगा दलित शक्स लखवीर सिंग के खिलाफ हर्याना पुलिस ने F.I.R. दर्ज कर ली है। लखवीर के खिलाफ सीखों के पवित्र गरंत के कथित अपमान के मामले में केस दर्ज किया गया है। इंडिन एक्स्परस के नुसार लखवीर पर भारतिय दंड सहता की धारा 291 के तहट मामला धर्ज किया गया है। अब तक की खबरों में इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रहे है सत्तिहिंदी.com के साथ। सत्तिहिंदी का एप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर। सत्तिहिंदी का गूइभ गार भार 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 रार भार भार में इतना ही। झाल